आज हम Facebook ads के उन मैट्रिक्स के बारे में जानेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी ई कॉमर्स की सेल्स के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं video on the topic important Facebook metrics for e commerce. तो दोस्तों हम एक एक करके इंपॉर्टेंट मैट्रिक्स को समझते हैं, यानी कि कॉमन मैट्रिक्स की बात मैं नहीं करूंगा यहाँ पे। आरओएस, जैसे कि आरओएस होता है जो कि कोई भी देख के समझ सकता है कि गुड है या बैड है, लेकिन जब डिसीजन में कोई कंफ्यूजन हो रहा हो, क्रिएटिव अच्छा काम कर रहा है कि नहीं कर रहा, कैंपेन अच्छा काम कर रही है कि नहीं कर रही, जबकि आरओएस सिमिलर है या थोड़ा बहुत ही ऊपर नीचे है, तो हम किन चीज़ों को देख के डिसीजन ले सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपका ध्यान ले जाना चाहूँगा यूनिक CTR की तरफ, यूनिक Click-Through Rate, यानी कि जितने भी यूनिक लोगों को ऐड दिखाया गया उसमें से कितने लोगों ने एक्चुअली आपके लिंक पर क्लिक किया, वो वाली लिंक पर जो कि कहीं ले जाएगी आपको। दोस्तों यूनिक CTR अगर आपका 1 या 1.15 के ऊपर है तो ये काफ़ी अच्छा माना जाता है। और कोई भी ऐड, किसी भी कैंपेन के अंदर का कोई भी ऐड कितना अच्छा काम कर रहा है, अगर चार ऐड चल रहे हैं तो चार में से कौन सा ऐड ऐसा है जो ज़्यादा लोगों को अट्रैक्ट कर रहा है और कौन सा ऐड ऐसा है जो कम लोगों को अट्रैक्ट कर रहा है, इन ads की पहचान जो है आप इस यूनिक CTR से बहुत आसानी से कर सकते हैं। यानी कि जिसका ज़्यादा यूनिक CTR है उसमें ज़्यादा लोग उस ऐड को देख के अट्रैक्ट हो रहे हैं, जब भी तो लिंक पे क्लिक कर रहे हैं, क्योंकि वो सब कुछ बाकी सारी चीज़ें उसमें सेम है उस कैंपेन के अंदर, उस एडसेट के अंदर, लेकिन केवल अगर उस ऐड का CTR ज़्यादा है, यूनिक CTR अगर ज़्यादा है, तो वो ऐड जो है बाकी उसी के साथ उसी कैटेगरी में चल रहे ऐड से बेटर है। दोस्तों यहाँ पे एक और होता है यूनिक CTR ऑल। मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि इसमें आप कंफ्यूज मत होना, CTR ऑल या यूनिक CTR ऑल, इन डेटास को आप मत देखिएगा। मैं बात कर रहा था यूनिक CTR की, तो आपको केवल यूनिक CTR पे ध्यान देना है। तो बहुत ही सरल भाषा में समझाऊं अगर मैं आपको, कभी भी आप मल्टीपल ads यानी कि तीन चार अगर आपके ऐड चल रहे हैं और अगर आप कंफ्यूज हैं कि कौन सा ऐड ज़्यादा अच्छा है कौन सा ऐड कम अच्छा है, तो उसका आप यूनिक CTR देख लें और जिसका यूनिक CTR बहुत लो है उस ऐड को आप बंद कर सकते हैं और जिसका यूनिक CTR अच्छा है, हाई है, उस ऐड को आप कंटिन्यू कर सकते हैं। दूसरा इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं कि पुराने अगर आपके ads चले हुए हैं उनमें से आप देखें कि किसका यूनिक CTR बहुत ज़्यादा हाई गया था, जिसका भी यूनिक CTR बहुत ज़्यादा हाई गया था उस ऐड को आप रिपीट कर सकते हैं या उस टाइप के ऐड को आप रिपीट कर सकते हैं, क्योंकि उसने पहले भी आपकी ऑडियंस के साथ बहुत अच्छा परफॉर्म किया था। एक और दोस्तों बड़ा कॉमन मैट्रिक है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आपको कोई जजमेंट लेना हो तो, इसे हम कह सकते हैं CPM कॉस्ट पर मिलियन, यानी कि 1000 लोगों को इम्प्रेशन दिखाने का Facebook आपसे कितने रुपए ले रहा है। दोस्तों कभी भी आपको ads के बीच में या campaigns के बीच में फ़र्क देखना है कि कौन सी कैंपेन अच्छा परफॉर्म कर रही, तो एक क्राइटेरिया ये भी हो सकता है कि किसका CPM आपको ज़्यादा पड़ रहा है, किसका CPM आपको कम पड़ रहा है। किसी का CPM अगर आपको ज़्यादा पड़ रहा है दोस्तों तो इसके दो कारण हो सकते हैं, या तो आप उस ऐड को अपनी रिटारगेटिंग ऑडियंस को दिखा रहे हैं, यानी कि जिनको आप पहले भी दिखा चुके हैं उनको दिखा रहे हैं, इसलिए वो कॉस्टली पड़ सकता है क्योंकि आपने बहुत लिमिटेड audience size दे रखा है Facebook को कि भैया इतने ही लोगों के बीच में दिखाना, तो Facebook उसका आपसे ज़्यादा चार्ज लेता है। लेकिन अगर आप काफ़ी ब्रॉड ऑडियंस पे चल रहे हैं या अगर आपका ओपन ऑडियंस पे चल रहा है, कोई टारगेटिंग नहीं लगा रखी, तो भी अगर आपका सीपीएम बहुत हाई जा रहा है दोस्तों, इसका मतलब ये होता है कि आपका क्रिएटिव क्वालिटी बहुत लो है या आपका क्रिएटिव जो मैसेज डिलीवर कर रहा है वो लोगों को पसंद नहीं आ रहा है या लोग उसमें इंगेज नहीं हो रहे हैं। तो मैं यहाँ पे आपको कंक्लूजन ये देना चाहूँगा कि अगर आपकी ऑडियंस या ब्रॉड टारगेटिंग है और अगर आपका सीपीएम बहुत हाई आ रहा है, अब कंपेरेटिवली हाई वाली बात होती है यहाँ पे, मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि सौ रुपये से ज़्यादा या दो सौ रुपये से ज़्यादा, आप ही के एड अकाउंट के अंदर अगर दूसरी कैंपेन या दूसरे ads के कंपैरिजन में किसी ऐड का या किसी कैंपेन का सीपीएम बहुत ज़्यादा हाई आ रहा है और उसकी टारगेटिंग भी काफ़ी ब्रॉड है, इसका मतलब ये है कि उसका क्रिएटिव क्वालिटी बहुत लो है, आपको क्रिएटिव बदलने की ज़रूरत है। क्योंकि अगर आप हाई सीपीएम पे काम करेंगे तो आपका रिजल्ट आपको बहुत स्लो रीच मिल पाएगी और आपका रिजल्ट भी बहुत कॉस्टली पड़ेगा, कॉस्ट पर रिजल्ट या आरओएस आपका उससे जनरेट नहीं हो पाएगा। तो दोस्तों अभी मैंने जो दो मैट्रिक्स की बात करी वो दोनों मैट्रिक्स कैलकुलेट होते हैं Facebook प्लेटफॉर्म के अंदर ही, यानी कि जब लोगों ने देखा या जब लोगों ने क्लिक किया। अब मैं अगले एक, एक ऐसे मैट्रिक्स की बात कर रहा हूँ जो कि कैलकुलेट होता है आपकी वेबसाइट पे आने के बाद, कॉस्ट पर कंटेंट व्यू। दोस्तों इसका मतलब ये होता है कि आपके किसी भी प्रोडक्ट पेज पे सामने वाला विजिट किया तो उसके आपको कितने रुपए लगे। तो अगर कोई ऐड या कोई कैंपेन अगर आपको सस्ते में कॉस्ट पर कंटेंट व्यू करवा रही है तो वो काफ़ी बेटर है कंपेयर टू दोस्त जिनके कॉस्ट पर कंटेंट व्यू काफ़ी महंगे पड़ रहे हैं दोस्तों। लेकिन ओवरऑल अगर आपका आरओएस बहुत ज़्यादा जा रहा है तो ये सारी चीज़ों को इग्नोर किया जा सकता है, लेकिन अगर आपका आरओएस लो है या बाकी campaigns में भी अगर आपका आरओएस जो है वो कंपेरेटिवली एक दूसरे में फ्लक्चुएट हो रहा है, तब आपको डिफरेंशिएट करना है कुछ campaigns में या ads में, तब आप इन मैट्रिक्स का फ़ायदा उठा सकते हैं। तो कॉस्ट पर कंटेंट व्यू हुई वेबसाइट वाला मैटर, वेबसाइट वाले मैटर पे आप देख सकते हैं कि कौन ज़्यादा सस्ते में आपके प्रोडक्ट को ज़्यादा लोगों को दिखा पा रही है, उस पर आप स्केल कर सकते हो, उसका बजट बढ़ा सकते हो एंड वाइस वर्सा। अब दोस्तों आप किसी भी मैट्रिक्स को अगर डे वाइज देखना चाहते हैं कि 15 तारीख को कितना आरओएस था, 16 तारीख को कितना आरओएस था, 17 को कितना आरओएस था, 18 को कितना आरओएस था, डे वाइज अगर आपको पूरे वीक का देखना है या डे वाइज आपको पूरा मंथ का देखना है तो वो कैसे देखना है मैं आपको बता देता हूँ। आप यहाँ देखेंगे कि एक ब्रेकडाउन की बटन आती है, इस ब्रेकडाउन की बटन में जो है आप ड्रॉप डाउन में टाइम पे जाएंगे और टाइम में जाके आप यहाँ पे आके डेज पे चले जाएंगे और ऊपर आपको यहाँ जो डेट जहाँ पे हम सिलेक्ट करते हैं यहाँ पे यस्टरडे की जगह अगर आप लास्ट सेवन डेज सिलेक्ट करेंगे तो दोस्तों आप देख पाएंगे कि सारी चीज़ें अब डेट वाइज आ गई हैं। अब आप डेट वाइज देख सकते हैं कि कौन सी कैंपेन में कौन सी तारीख को कितना कॉस्ट पड़ा, कितना सीपीएम पड़ा, कितना CTR पड़ा और कितना आरओएस आया। ये कई बार आपको कंक्लूजन लेने में या जजमेंट लेने में फ़ायदा देता है कि हमने वो एक्सपेरिमेंट उतनी तारीख को शुरू किया था और इतनी तारीख को बंद किया था तो उसका उतनी तारीख पे क्या-क्या रिजल्ट था, ये सारी चीज़ें देखने के लिए हम इस तरीके से डे वाइज देख सकते हैं। अब दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसा कस्टम मैट्रिक्स जो Facebook आपको अपनी तरफ से बना के नहीं देता, लेकिन मैंने अपने एक्सपीरियंस से ये पाया कि इस टाइप के मैट्रिक्स की हमें ज़रूरत है ताकि हम बहुत आसानी से पता लगा पाएँ कि कौन सी कैंपेन हमारे लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो दोस्तों ये जो मैट्रिक्स है कॉस्ट पर हंड्रेड, इसका मैंने नाम रखा है कॉस्ट पर हंड्रेड रुपीज़, लेकिन इसका आप कुछ भी नाम रख सकते हैं। इसका मतलब इस कैंपेन के अंदर जो मैंने फॉर्मूला लगाया है वो आपको ये कैलकुलेट करके बताता है कि सौ रुपये खर्च करने पर कोई भी कैंपेन आपको कितने क्लिक्स दे रही है जो आपकी वेबसाइट पर लोगों को पहुंचाएगा। मैं फिर से दोहराता हूँ, सौ रुपये में कौन आपको कितना क्लिक दे रहा है। जो ज़्यादा क्लिक दे रहा है वो ज़्यादा अच्छा है, जो कम क्लिक दे रहा है वो कम अच्छा है। तो सौ रुपये का एक जो रेट है, सौ रुपये में के भाव में आपको कितने क्लिक कौन सी कैंपेन या कौन से ऐड क्रिएटिव से मिल रहे हैं, उसका फॉर्मूला यहाँ पे लगा हुआ है और उसको हम देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे लिखा है थर्टी पॉइंट फोर टू, यानी कि सौ रुपये का ऐड चलने पर ये वाली कैंपेन मुझको थर्टी क्लिक्स देती है, थर्टी पॉइंट फोर टू क्लिक्स देती है। वहीं कुछ कैंपेन जो हैं वो मुझे सौ रुपये का ऐड चलाने पर केवल ग्यारह ही क्लिक्स दे पा रही हैं या केवल दस ही क्लिक्स दे पा रही हैं, यानी कि वो मुझे काफ़ी कॉस्टली पड़ रही हैं। दोस्तों इस फॉर्मूले के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो बिल्कुल आप फ्री में जान सकते हैं। उसके लिए आपको केवल मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मुझे मैसेज करना है और मैं आपको बता दूंगा कि ये फॉर्मूला आपको कैसे सेटअप करना है। तो दोस्तों ये थे मेरी तरफ से कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट मैट्रिक्स, जब आप कंफ्यूजन में हो तो इन्हें देख के कुछ डिसीजन ले सकते हैं ई कॉमर्स के केस में। अगर आपको ई कॉमर्स या लीड्स से रिलेटेड कोई डाउट या क्वेरी या कोई सर्विसेज लेनी है तो आप मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा किसी नए टॉपिक पे अगर आप वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं।